आप Assistant Professor बनना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसी आई है यूनिवर्सिटी के बिजनेस स्कूल में आई है, तीन वैकेंसी इसमें से आपकी Assistant Professor की, एक अकाउंटिंग फाइनेंस की है, फिर मार्केटिंग की है, फिर एचआरएम की है और एक Associate Professor की है। फिर इसके बाद A I H C and A की वैकेंसी निकली है, एक जनरल की Assistant Professor की, फिर एजुकेशन में एक निकली है, माइक्रोबियल जो है बायोटेक्नोलॉजी में एक निकली है, सेंटर फॉर पब्लिक हेल्थ में एक निकली है और फिर doctor Bhatnagar university institute of chemical engineering में चार वैकेंसीज निकली हैं। इसके अलावा centre for distance distance and online education में वैकेंसी दो निकली है। उसके अलावा यू आई ई टी में चार वैकेंसी निकली हैं, कंप्यूटर साइंस में एक और एक, इसके अलावा बायोकेमिस्ट्री की एक वैकेंसी निकली है। फिर इसके बाद होशियारपुर में जो इसका एक सेंटर है वहाँ पे एक वैकेंसी निकली है, फिजिक्स की एक वैकेंसी निकली है, यू आई पी एस की जो फार्मा फार्मा वो है डिपार्टमेंट इनका, उसमें एक जनरल की और एक एस सी की वैकेंसी निकली है। तो इनमें इन्होंने यहाँ पे इनकी सैलरी मेंशन कर रखी है। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना तो ये वैकेंसी आपको Punjab University चंडीगढ़ की है, ये एडवर्टीज़मेंट है। आपको यहाँ पे ऑनलाइन सबसे बढ़िया रहता है कि आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ। तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस पर देखोगे तो रिक्रूटमेंट में आपको ये यहाँ पे मेंशन मिल जाएगा कि भाई ये रिक्रूटमेंट है और छब्बीस चार तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और इन्होंने इसके सिंपल स्टेप दे रखे हैं कि क्या क्या एडवर्टीज़मेंट में है, क्या गाइडलाइंस हैं, आप इनको देख के अपने हिसाब से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरा मानना तो ये है कि अगर आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हो, कहीं पे भी अप्लाई करते हो, तो सबसे बढ़िया तरीका रहता है कि उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ और वहाँ से वहाँ अप्लाई करो। तो इसमें ये इसने जो भी आपको जैसे अलग-अलग जो भी चीज़ें आपको डाउनलोड करनी है, जनरल गाइडलाइंस से, फिर फॉर्मेट ऑफ सर्टिफिकेट के फॉर्मेट क्या है, फिर एडवर्टीजमेंट किस तरह का है, एडवर्टीजमेंट पहले कैसे निकला था, उसमें कोरिजेंडम क्या निकला है, पोस्ट की डिटेल क्या है, जो भी जैसे अगर आप एडवर्टीजमेंट डाउनलोड करोगे तो इस तरह से इसका एडवर्टीजमेंट ये आ जाएगा कि भाई ये हमने एडवर्टीजमेंट निकाला था पहले उन्नीस चार तक, फिर ये बढ़ा दिया, फिर इसके बाद अलग जो भी आपकी क्वेरी है। और इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thanks, have a nice day.